कि अधिए बाइजर जन्वी दे श्री राम दम न्दर जो युद्याव हें निर्मान हो रहा है उदे समान देविचे केंड़ा चांगे और इधादे जो प्रोग्राम ने कड्रु दा होगा समाजियों है जै श्री राम जी शार्यानु जै श्री राम जी श्री धाम अध्या देवीच पंसो सालावाद श्री राम जी अपनी जनम स्थली ते बिराजमान होन जा रहे है उस प्रलक्ष देवीच पूरे देश देवीच पूरे एकसाइटमेंट है ते हरेक मंदर देवीच हरेकर देवी यहांसा लोक दिवाली मना ओंग दिवाली मनानी यह एने थि अपने मंदर देखे एक रथयातरा आरी ह जडिकिशना रम कोलेजतों लेके इत्ते विश्राम करेंगी करीब अपनी मंदर पोंशनिया इस सारी उसी चीजी तेयरी चल रही है जी एही एक्साइटमें सारे समाज देविछ सारे हिंदू सनातनियां देविछ इसी खुशी देनाल जैश्री राम जी जैश्री राम जैश्री राम जैश्री राम जी देविछ देमनावनी जी ता उसी अत्ति नहीं जा सकते दर्शन दीदूर करना एथे परव दर्शन करांगा जी अपने श्री राम जी देविछ देवाली पूरी अपने शार्दे बेच बनाने जी बड़ी खुशी नात उंता हम ना और सारे नहीं अपना बेंति कर दे हैं कि जड़ा नहीं जा था जोद्या मंदर वह अपने कार्देवत दिपावली कुरे खूना बनाई जाए श्री राम चंदर महराज की जै जै श्री राम जै श्री राम मेडिया दाभी बहुत अनुवाद करना चोंदे है कि तुसी रिपोर्ट कर रहे है जरूर पूरे देश नू पूरे विश्वन उपता लगना चाहे दा कि साड़े पारात वर्ष देविचे राम लला जी अपने जन्मस्तान ते बिराज रहे है ते इस तो बड़ी खुशी अपना मंदर सिब्ल होस्पटल दे कोल सिमंदरा कमालपूर हुश्यारपूर देविचे मैं पंडित दिनेश बसिष्टे सिमंदर दा पुजारी इस्थे सेवा कर रहे है जी जैसी रहे है कोनी तीरा यळवाडू कोनी तीरा यळवाड़ बस दाई पुजार है कोनी तीरा यळवाड़ दीरा कोनी तीरा यळवाल कर रहे की तो बसी ते भील ऌribद कर रहे जोश्टल देवील, कर रहे है देशन धरब देविच बाई तरीक नू प्रोग्राम जो लिक्या गया है उसते समंध वी सारे देश देविच एक जोश दा वातावरन है इसी कड़ी देविच श्री राम चरितमानस पर चार मंडल हुश्यार पुरवलों आज इक ब्रम पोईदा योजन किता गया जिस देविच की अकवंजा ब्राहमन विद्यार्थिया नू पोजन करवाया जा रहा है इस ब्रम पोजन तो बाद आम लोगां दे वास्ते भी लंगर लगाया गया है और सारे अनू जड़ा पर साद रूपी लंगर दिता जाएगा जिते तकन देश दे अंदर हर्शो लास्ता वातावरन है ये बहुत अच्छी गाला है पर इस दे नाल नाल मैं ऐजरूर कहना चाहना हमा कि साड़ी जड़ी अपनी सूच है उए होनी चाहिदी है कि असी भगवान राम दे बनाए होई अधर्शा नू अपने जीवन दा नि चाहिदी है कि अपने माता पिता दी इज़त करो शिरी राम चंदर जी दे पिता ने किया कि तुसी राज तलक होगा और राज तलक ली त्यार होगे उन्हा ने किया तुसी बनवास दे चले जाओ और बनवास ली चले गे राम चंदर जी मानेच किसी दे प्रती द्वेश न पर असी क्या जीवन देविच किसी अपने शत्रों नूँ माफ करने तियार होने नहीं तियार होने हैं रामचंदर जी के राजा से गे उन्हाने अयोधिया नगरी देविच जिदों एक तुबीदी गल सुनके माता सीता नूँ अपनी नगरी चों पेई देता साड़े साशक एन यह ने बड़े जलूस नेकल देया हैं लोग उन्हान नूँ बेंतियां कर दे करन देया हैं कि साड़ियां जैनून डिमांड जनूँ अचेप्ट करो क्या साड़े जड़े साशक है भगवान रामतों एक शिक्षा लेनगे इस करके इस दिन दे उत्ते हर वेक्ति नूँ संकल्ब करना चाहिएदा कि भगवान राम दियां टीचिंग्स नूँ मैं अपने जीवन दे विच उतारूंगा और हिंदोस्तान दे अंदर ताहीं एक राम राइदी स्थापना होएगी ठेंक्यों वरे में ठीक है जी सर अजुद्या दे विचे कई सालां बाद इत्यास का फैसला ले आ गया है ते की सर खुशी जहर करना चाहिएगी सब तो पहला सारे नूँ जैशी राम राम मंदेर अजुद्या दे विच जो की साड़े 500 साल बाद राम लला जी दी उर्थे मूर्ती कल बाई तरीक नूँ स्थापत होने जा रही है उस दे स्वान दे वेच पंजाब होश्यारपूर दे वेच सनातन तरम सवादी तर्थों आज इक्खी तरीक नूँ शक्ती मंदर केशों मंदर विखे चार वजे तो लेके आठ वजे तक बगवन नाम संकीरतन कीता जा रहा है उस दे अपलक्ष दे वेची कल बाई जन्वरी नू संतित कालज बहादर पर विखों एक रत यतरा शेयर दे वेचों निकाली जा रही है जो की बहादर पर चौंग तो चलके कमिट टी बियार गोरांगेट गेंटागार और जिलंदर रोड नजदीक सिवल हस्पिताल दे शेमंदर दे वेचे जाके शोबह इतरा विश्राम करेगी यह सारी ही जो कारेकरम साड़े होर भी बहुत शेयर दे वेचे हो रहे हैं यह सारी ही श्री राम जनम पुमीद स्वान दे वेच राम लाला जिदी मूर्ती जड़ी स्थापत हो रही है उसनी खुशी दे वेची हो रहा है और हर महले महले गली गली दे वेच दीप माना कीती जाओगी दीवे भी जलाए जानगे और लड़ियां भी जलाए जानगे हैं एक चंडियां देनाल शायर में एक दुल्हन दी तरह से जाया गया है यही मेरी सारे आंगे भी अपील है कि कल नो सारे ही अपने करने वेट दीवेज रहिए और दीप माना करिए जैश्री नाम बड़े सालना बाद एक सरकारवलों फैसला किता गया थे काफी जड़ी कौम हो बड़ी खोशे नजर आ रही है युद्या दे मसले वेचे की करना चाहूं कि मैं चाहता हूं कि जो राम जनम भूमी का मसला था हल हो गया और भगवान राम प्रिवार के स्थापना बाइस जन रखेंगे और हर सुलास के साथ सब मनाया जाएगा सभी जनता यहां परिकर्ठा होगी कोई मैसे देना चाहोगे जनता को जनता के तहीं मैसे है कि पांसो साल के बाद राम जनम भूमी के सापना हुई है जिसको बाबर ने तोर करके मचीद बना दिया था अब राम जी का प्रश्ति मंदिर दीपनगर का पुजारी हुए यहां पर और यहां पर सब्लीक ठाओंगे कर स्लाम को बड़े धुमधाम से मिना जाएगा है कि अ कि अ कि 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 तॉनीयाओ् शहां पुझा पर जिर्णाओ डिल्साओ घुटादेखा पूम्राइव, जायष्री नाओ, जाय च्मुटादेखा बनागे थे आइका दो लाएव, जाय चुटादेखा जाहिए चुटादेख़ादेखा विज स्वेटल्साओ जय स्रीनाम, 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 जय हरी बबरी आज शोबा यत्रा कड़ी जा रही है किद दा फील कर रहे हो तुसीं साइद हम सभी सनातनियों के लिए सबसे बड़ा सोभाग का ये समाय है और सभी सनातनी क्योंकि बिश्ट का सबसे पुराना धर्म सनातन है जो सभी को सजोए हुए है यहां ना कोई उंच है ना यहां कोई ना बड़ा है ना शोटा है और हमारा धर्म सभी को सत मार्ग सिखाता है अहिंसा सिखाता है किसी जी कोई हिंसा ना करना संतोस रखना सिखाता है कि जो मिल जा हम उसमें खुश रहें परहित सिखाता है कि हमारा एक विश्ट का एक ऐसा ही धर्म सनातन धर्म है जो जो विश्व कल्लियान की चेष्टा करता है जो चाहता है कि हम पूरविश्व में हमारा धर्म हम सब एक होके रहें क्योंकि घट-घट में राम हैं और इसी राम से हमारे भारत बर्श का नाम है भारत रगवीर जो रामचंजी के बंसज हुए हैं रगुनात की ही करपा से हमारा यह है भब मंदर जो बाईस तारिकल जिनका सुभारम होना है हम चाहते हैं कि हम सभी मिलकर इस पावन पर पर एक होकर उस ईश्वर को भजन करें और विश्व कल्यार की कामना करें ताकि हम सब एक होके किसी के किसी भी प्रकार से मन में भेदना रखते हुए अपने अपने धर्म का पालन करें कल्श यात्रा जी निकाली गी है कहां से कहां तक निकाली है महापूर्ण अब्दूता अस्रम सुन्दर नगर हुसियारपुर से निकाली गई है और हम सब का एक युद्देश है कि हम सब विश्व कल्यार के लिए ही अगर अग्रसर हों और इस पत्थ पर बढ़ती रहें हमारे सब बहिनों भाई के तरफ से यही है जैश्री राम हर घर में श्री राम आकर करको अपना जंदा जो लहरा रहा है यह लेकर को चोटे बड़े को सब को बहुत बहुत बढ़ाई हैं यह लेकर को सब को नमस्कार अजी क्या कराई चाहोगे राम मंदर के प्लक्ष में बस समस सब को सरातनियों को यही कहेंगे कि कल 22 जनवरी 2024 को आप अपने घरों में दिवाली जरूर मनाएं अपने घर के पास कि में जो मंदर है उस मंदर में जाएं पूजन करें हवन करें स्री राम जी की प्राण परति समाज के लिए यही मक्सद है कि जो सोओ हुए है वो जागरी तोंधिन से और अपने अपने धर्म का उपालन करें जिससे उनका आपनी नौका भी पार हो आगे का संकेत हो आनिवाली पीड़ी का भी इस बहुत सागर से पार हो नाम लेते रहें और कर्म करते रहें और धंडा ये धंडा स्री राम का लहराते रहें बोलो जे श्री राम श्री राम अपती राम चंद्र की जें बोलो परंपूझे शूविपधूता निंडी महराज की जें संते समाजी की ये! ने जैसिराम, जैसिराम! जैसिराम, जैसिराम...! जैसिरी राम। अबने तो आपको अधे जब को आपको कि अबने जबाइब है जब श्राम मंदर का निर्मान जो वह हो चुका है और मुटनी इस थापना उसका जो पुर्बंद चल रहा है तो कल का जो दिन है वो कैसे मांती है पूरा टस्ट इस का रक्षितर के लिए लगा हुआ है जी हम यहां पर होश्यारपूर और पूर हिरा बावाधनना राम जी के और ठाकुर द्वारा से हैं हुश्यारपूर से तो हमारी कमेटि पूरा जो अक्षत टित्यादी जो आयोद्या से आय जोए हैं और सब को निमंतरन दे रहे हैं, कल 22 तारिक को स्री राम लला की स्थापना यद्या में होने जा रही है, तो यहां हमारे मंदिर में भी उसका खूब उत्सभ मनाया जाएगा, पूरे समाज में इंविटेशन दे दिया गया है, सभी को बुला दिया गया है, सब यहां पर कीरतन दोपहर में होगा और बाकि हमारे कमेटी के परदान जी है वो भी आ गए हैं इन से पता कर लिजिए कुछ सब तो पहला था मैं भभवान राम चंदर जी दे जो जुद्या देवेच मूर्ती स्थापना हो रही है उना दे अप्लक्स देवेच आप सारे नू बहुत बहुत मुबार्क देना बहुत अच्छा काम हो रहा और ए सारे नू भवान दे नाल जोन दा जो उनाने प्रजत्न किता है गा उदी असी बहुत लगा कर देया दूसरी काल नहीं थे साड़े मंदर ठाकर द्वारे देवेच असी बाई तरीक नू सोबा पहला किरतन होएगा किरतन दो बाद परशाद बंड़या जाएगा शाम नू छे दीम मला किती जाओगी दीम मला तो बाद एक एंटे दा फिर किरतन होएगा किरतन दो बाद फिर आत नू फिर असी परशाद जिड़ा हैगा ओवतरन करना बहुत दोस्तों आपका स्काइसी ओयल ये ओयल पूरा हंडर्डड़ प्रणाम चंदर जी दे परान प्रतिश्चा जो हो रही है उस दे अपलक्ष दे पेचा और सारे पेंडर नू बहुत-बहुत में बताई देना और सारे नू भी इस खुशी दे मोके दे बहुत-बहुत मुबार् दोस्तों आपका स्काइसी ओयल ये ओयल पूरा हंडर्ड़ परसेंट नैच्रल इंगीडियन्ट से बना हुआ है इसके अंदर टोटल नैच्रल हम्स पड़े हुए हैं कोई केमिकल नहीं है इसमें जहूर इसको एक बार आप यूज करें आपके मन को शांती होगी कि आज तक कैसा प्रडेक्ट हम लोगों नहीं देखा स्काइसी ओयल